सव रुपय में एक किलो रवा सक्कर पाम्तेल चनादाल एकनाच सिंदे सरकार के तरफ से मुंबई करो को दिपावली पर आनन्दाची सीधा वाटप सव रुपय में एक किलो रवा सक्कर पाम्तेल एक किलो चनादाल आनन्दाची सीधा वाटप नामक युजना की घोशना की है बोरुवली विधान समाच छेत्र के गनपती अपार्टमेंड में इस्तित 43 जी 33 में यह देखिए इस कारेकरम को सुभारम भाजपा के विधायक सुनि लाने के हातों किया गया इस असर्व बोरुल शेत्र की साहक राशनिंग अधिकारी आनिता सुधिर पाठक राशनिंग रिक्षक और पुरुवा अस्वकबाईत सहीध भारी संख्या में बीजेपी की कारेकरता उपस्तित रहे यह रिकोर्ट समनेस्टल मॉंबई सरकार करना चाहिए तो बहुत अच्छा काम करते हैं अंपको फाइदा बहुत देते गोपल सीकी और सुमेर आले के लिए सब अच्छा काम लोग राशनिग करते हैं तो काम भी गर जाता है हमारा वह गुषा सब्सक्राइब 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 चार वस्तु देता है शंबरुपया मदे तेचा वीतरन आजपस हुना आमचा बरोली कार्यक्षेत्रात आता सद्धेश्दी चार दुखाना तानी एत्याक दोन दिवसा मदे सदुस्ष्टा दुखानान मदन परिपड़न पने चालू होईल यही नकिच खबर पहले तो मैं सरकार का विशेश रूप से अमारे महाराष्ट के मुख्यो मंतरी सन्मान निश्टी एकनात राव जी शिन्दे साब और अमारे उपमुख्यो मंतरी सन्मान निश्टी देवेंदर जी फड़न वीस इन दोनों का तह दिल से आबार वक्ता करता हूं मनपुरुवक अभिनिंदन करता हूं और ये दोनों के माद्यम से महाराष्ट सरकार की और से दिवाली के समय में अपने गोर गरीब लोगों के घर में दिवाली मनायने के लिए सौ रुपिया लेते हुए चार वस्तू का व जिसको मराठी में कहते हैं कि आनंदाचा शिदा ये कलपना हमारे मुख्यमंत्री और हमारे उपो मुख्यमंत्री दोनों के मन से आई करोना के काल के पश्चात की ये पहली दिवाली है और दिवाली में गोर गरीब जनता को अपने घर में बले ये चार वस्तू है लेकिन य उपो मुख्यमंत्री महोदय ने बनाई और उसको नीचे तक पहुचाने का काम सभी लोग कर रहे हैं विधायक कर रहे हैं जानसत कर रहे हैं ना बलके मुंबई में बलके पूरे महराष्ट में लाखो करोडों लोगों के घर में ये दिवाली मनाने के लिए ये वस्तू का वितरन किया जा रहा है मैं मानता हूं कि ऐसी अभी नव कलपना और गोर गरीब जनता के घर में दिवाली हो ऐसे मन में सोचने वाले मुख्यमंत्री और उपो मुख्यमंत्री दोनों का आज विशेश रुप से हम सभी लोग अभी नदन करते हैं आप देखते हैं कि आज सु प्रेक्रम शुरू होगा आने वाला समय निश्रित रुप से दिवाली सभी नागरिकों को सुख समुरुद्धी और आने वाले समय की आरोग्य की जो एक अच्छा सहथ भगवान के चरण में प्रार्थना करते हुए इस दिवाली की शुबकामना है